नमश्कार स्वागत आपका नियूस 11 भारत में मैं हूँ आपके साथ रुचित्वी हमर ज़ारकन की शिरुवात करते हैं बड़ी कबर के साथ जहां सिसाई में गुमला की सिसाई में चार लोगों को तांगी से काटा गया है घटा में तीन लोगों की मौत हो गई है एक गंभी बता जा रहा है आपको बता दें जमीन विवाद में इस घटा को अंजाम दिया गया है सिसाई थाना चेत्र सक्रोली गाओ की पूरी घटा जहां चार लोगों को तांगी से काटने की बात सामने आ रही है जिसमें तीन की मौत हो चुकी है जमीन विवाद में इस घटा को अं मौत हो गई है गुमला के सिसाई कि पूरी घटना जहां चार लोगों को टांगी से काट दिया गया है बड़ी कबर इस वक्त आपको बता रहे है जहां घटना में तीन लोगों की मौत है वह यह की हालत गंभीर बताई जा रही है जमीन विवाद को लेकर यह घटना को अंजाम दिया गया है जमीन विवाद में तांगी से चार लोगों को काटा गया है जमीन विवाद में इस घटना को अंजाम दिया गया आपको बता दे जमीन विवाद को लेकर तांगी से चार लोगों को मौत की घट उतारा गया जिसमें तीन की मृत हो चुकी है एक की हालत काफी गंभीर बताई जा रही है बड़ी कबर इस वक्त के आपको बता रहे है गुमला के सिस्ताई में चार लोगों को तांगी से काट दिया गया है गर्टा में तीन की मौद भी हो चुकी है वह ये की हालत काफी गम धीर बताई जा रही है कुछ जमीन विवाद हुआ था जिसे लेकर चार लोगों हो तांगी से काट दिया गया जमीन को लेकर कुछ विवाद हुआ जिसके बाद सिर्साई में चार लोगों को तांगी से कार दिया गया जिसमें तीन लोगों की मौद हो गए और देखें बादी ख़वर आपको बता रहे है जहां गुमला में जमीन विवाद हुआ जिस जमीन विवाद में सिसाईस में चार लोगों को तांगी से काटा गया और सुरेंद्र फोन लाइन पre जाधा जानकारी के साथ जूड़ रहे हैं सुरेंद्र देखिए चार लोगों को टांगी से काटा गया ऐसा क्या जमीन विवाद हुगा ऐसा क्या विवाद हुआ जो इतनी बड़ी घटा को अंजाम दिया गया पूरा मामला क्या है मैडम है बताना चातों परकन मुक्याले से तीन किलोमीटर को दोरी पर रवस्तित है सक्रोली गया अजमीन विवाद को लेकर ये पता चाड़ रहा है ये दोनों आपस के भाई हैं दोनों भाई के तीनों बेटा अलगल है उसके तीनों को मार पीट कर लाठी गंडे से तांगी से हाथिया कर दिये गिया ये गंवीर आफसा में घायल है उसको सीशे हस्पिकर ले गया है अब खना ले भी गया है सुरेंद्रे के हालत काफी गंवीर आ रही है सामने इस बात ये उसकी हालत अब क्या कुछ थिती है उसकी ये गंवीर आफसा में है थोड़ा सा कुछ आवाज आ रहा है ये भाई वाल आफसा में उसको अब ये हस्पिटर में लाजगत के दौरा नहीं पता चल पाएगा कि ये जिंदा हो पाते हैं या ये उमिर्ट हो जाते हैं चले बहुत बहुत धानेवाद सुरेंदर आपका तबाम जानकारियों के लिए देखिए गंवला के सिस्थाई में चार लोगों कुटांगी से काट दिया गया जिसमें तीन की मौत हो गई है और एक की हालत काफी गंभीर बताए जा रही है लाइक अन्ड शेर वीडियोस सब्स्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लवन भार सच है तो दिखेगा